हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं Suraj Singh the mind power coaching में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज मैं आप लोगों को कुछ प्रमुख पुस्तकें एवं उनके लेखक बताने वाला हूं, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए चलते हैं क्लास की ओर। और क्लास की ओर जाने से पहले आपके लिए कुछ चाय लान है। बेहतर से बेहतर होने की तलाश करिए, बेहतर से बेहतर होने की तलाश करिए, मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करिए। टूट जाते हैं शीशे पत्थर की चोट से, टूट जाते हैं शीशे पत्थर की चोट से, पत्थर भी टूट जाए ऐसे शीशे की तलाश करिए, पत्थर भी टूट जाए ऐसे शीशे की तलाश करिए। इसी के साथ बढ़ते हैं अपनी क्लास की ओर। और यहाँ पे लिखा हुआ है प्रमुख पुस्तकें एवं उनके लेखक। एक तरफ मैंने पुस्तकें और दूसरी तरफ हमने लेखक लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है अर्थशास्त्र, और अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? चाणक्य को कहा जाता है। और ये अर्थशास्त्र पुस्तक कई बार एग्जाम में पूछी गई, ध्यान रखना मेरे दोस्त। अर्थशास्त्र के लेखक किसे कहा जाता है? चाणक्य को कहा जाता है। नेक्स्ट पुस्तक अष्टाध्यायी, जिसकी रचना पाणिनि ने की थी। नेक्स्ट पुस्तक बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक मानी जाती है इसे, इंडिका, और इस पुस्तक की रचना मैगस्थनीज ने की थी। और ये वही मैगस्थनीज है जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भारत आया था, सेल्यूकस निकेटर का राजदूत बनकर। सेल्यूकस निकेटर कौन था? तो सेल्यूकस निकेटर सिकंदर का थल सेनापति था। चलिए इसको यहीं छोड़ते हैं और पुस्तकों की ओर चलते हैं। नेक्स्ट पुस्तक जो यहाँ पे लिखी हुई है कामसूत्र, और इस पुस्तक की रचना वात्स्यायन ने की थी। अगली पुस्तक राजतरंगिणी, इस पुस्तक की रचना कल्हण ने की थी। और ये वही पुस्तक है राजतरंगिणी जिसमें कश्मीर का इतिहास का वर्णन मिलता है। चलिए नेक्स्ट पुस्तक देखेंगे, लाइफ डिवाइन, इस पुस्तक की रचना अरविंद घोष ने की। और नेक्स्ट पुस्तक डिवाइन लाइफ, इसकी रचना शिवानंद ने की थी। अक्सर लोग जब इन दोनों पुस्तकों को देखते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं, एक लाइफ डिवाइन और दूसरी डिवाइन लाइफ। तो कैसे याद रखेंगे इसको? लाइफ पहले तो आ भी पहले आता है, लाइफ बाद में तो सा भी बाद में आता है।
तो याद करने के लिए हम याद रख सकते हैं कि लाइफ अगर पहले है तो आ पहले आता है, तो अरविंद घोष लाइफ डिवाइन की रचना की थी। डिवाइन लाइफ, लाइफ बाद में आया, साबी बाद में आता है, तो शिवानंद ने किसकी रचना की थी? डिवाइन लाइफ की। नेक्स्ट पुस्तक यहाँ पे लिखा है मिलिंद पन्हो, और मिलिंद पन्हो नामक पुस्तक की रचना नागसेन ने की थी। किसने की थी? नागसेन ने। और इस मिलिंद पन्हो नामक पुस्तक में एक विदेशी आक्रमणकारी मिनांडर और नागसेन के बीच में जो भी वार्तालाप होता है उसकी चर्चा मिलती है। मिनांडर विदेशी आक्रमणकारी था, इसने पुष्यमित्र शुंग के समय भारत पर आक्रमण किया और उस समय पुष्यमित्र शुंग का पुत्र अग्निमित्र, जिसने मिनांडर को बुरी तरह से पराजित कर दिया, और जब ये हार के वापस जा रहा था तो रास्ते में से नागसेन मिलते हैं और नागसेन और मिनांडर के बीच में जो भी वार्तालाप होती है वो सारी जानकारी मिलिंद पन्हो नामक पुस्तक से मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पे अगली पुस्तक लिखी है सत्यार्थ प्रकाश, मोस्ट इंपोर्टेंट पुस्तक इसे कहा जाता है। सत्यार्थ प्रकाश कई बार एग्जाम में सीधा पूछ लिया जाता है कि सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की थी, तो दयानंद भारती ने। हमने इसनी इतनी पुस्तकों को देखा और पढ़ा, चलिए फिर से एक बार इनका रिवीजन कर लेते हैं। अर्थशास्त्र की रचना चाणक्य ने की थी, Ashtadhyayi Panini, Indica Megasthenes, Kamasutra Vatsyayan, Rajatarangini Kalhana, life divine Aurobindo Ghosh, divine life Shivanand, Milind Panho Nagasen, Satyarth Prakash Dayanand Bharati. कुछ पुस्तकें हमने इधर भी लिखी हैं, वो भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, चलिए उनको भी देख लेते हैं। पहली पुस्तक यहाँ पे लिख-, जो लिखी है उसका नाम है सहनामा, और इस पुस्तक की रचना फिरदौसी ने की थी। अगली पुस्तक बाबरनामा, इसकी रचना स्वयं बाबर ने की थी। अगली पुस्तक हुमायूंनामा, और इस पुस्तक की रचना गुलबदन बेगम ने की थी, जो गुलबदन बेगम बाबर की पुत्री तथा हुमायूं की बहन थी। नेक्स्ट अगली पुस्तक अकबरनामा, और इस पुस्तक की रचना अबुल फजल ने की थी।
अगली पुस्तक विनय पत्रिका। कई बार एग्जाम में सीधे क्वेश्चन पूछ लिया गया कि विनय पत्रिका के लेखक कौन है, तो तुलसीदास आपके सामने लिखा हुआ है कि विनय पत्रिका के लेखक तुलसीदास जी हैं। अगली पुस्तक गीता गोविंद, यह भी पुस्तक कई बार एग्जाम में पूछी गई और बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है गीता गोविंद, और इस पुस्तक की रचना जयदेव ने की थी। नेक्स्ट बुद्ध चरितम, इस पुस्तक की रचना अश्वघोष ने की। और अगली पुस्तक हर्ष चरित्र, और इस पुस्तक की रचना बाणभट्ट ने की थी। ये वही बाणभट्ट हैं जो हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट पुस्तक मेघदूत, और इस पुस्तक की रचना कालिदास ने की थी। और इसके बाद अंतिम जो पुस्तक यहाँ पे लिखी हुई है मुद्रा राक्षस, और इस पुस्तक की रचना विशाख दत्त ने की थी। जितनी भी यहाँ पर पुस्तकें लिखी हैं एग्जाम की दृष्टि से सभी महत्वपूर्ण हैं। चलिए फिर से इसका रिवीजन कर लेते हैं जिससे आपको यहीं पर याद हो जाए। पहली पुस्तक शाहनामा, इसकी लेखक फिरदौसी। बाबरनामा खुद बाबर, हुमायूंनामा गुलबदन बेगम, अकबरनामा अबुल फजल, विनय पत्रिका तुलसीदास, गीता गोविंद जयदेव, बुद्ध चरितम अश्वघोष, हर्षचरित्र बाणभट्ट और मेघदूत कालिदास। नेक्स्ट पुस्तक, अंतिम पुस्तक कहेंगे इसे मुद्रा राक्षस, जिसकी रचना विशाख दत्त ने की थी। आज के लिए इतना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए thank you, जय हिंद।